तो आपका स्वागत है मेरे चैनल आउगी बाबा में और आज हम बात करेंगे लेफ्ट हैंड की तो जो प्रिवेश वीडियो हमने किया था तो उसमें मैंने बताया था अगर आप स्कार्टिंग कर रहे हैं तो तो आज हम बात करते हैं अपने लेफ्ट हैंड की और फ्रेट बोर्ड में कि हाव इस जो मेटल की जो स्ट्रिप्स होती हैं यह इस फ्रेट बोर्ड को डिवाइड करती हैं ठीक है तो जैसे कि यह होगे मेरा फ्रेट यह होगे मेरा सेकंड फ्रेट यह मेरा होगे थर्ड फ्रेट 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 सिक्स्थ फ्रेट सेवंथ फ्रेट ठीक है और यह एथ फ्रेट नाइंध फ्रेट तो आप जैसे दे फ्रेट पे डॉट होता है, तो अब हम शुरुवात करेंगे, जनरली जो लोग शुरुवात करते हैं, या फिक कोई सिखाते हैं, तो वो यहां से शुरुवात करते हैं, बट जनरली मैं जो आपको सजेस्ट करूँगा, आप करिए 1, 2, 3, 4, 5, 5 फ्रेट से, क्यों? तो अगर थोड़ी दर गड़ा बजाएंगे, तो आपके शुल्डर पे टेंशन क्रेट होने लग जाएगी, ठीक है? तो इन और तो अवाइड दाट, अब मैंने यहां बलकु रिलाक्स रखा हुआ है, ठीक है? तो मैंने इसको ऐसे करके उठाया हाथ, ठीक है? और मैंने शीद अब 1, 2, 3, 4, 5, मैंने बहुत एज़ी है, मैंने ऐसे उठाया और मैंने शीद यहां हाथ रख दिया, ठीक है? तो मुझे अपना हाथ एक्स्टेंट करने की जुरूत नहीं है, बट, here I can play very easily, और सबसे important जो दूसरी चीज है वो, कि जब लोग बजाते हैं, तो वो जो यह बीच में है, यहां play करते हैं, यहां press करते हैं, तो उससे क्या होता है कि उनको काफी जोर से press करना पड़ता है, और पहली बार ही अगर आप press कर रहे हैं, तो आपके उंग्रियों में काफी दर्द होता है, और इस तरह से कुछ निशान हो जाते हैं, तो उसको avoid करने के लिए क्या करना चाहिए, जो यह metal strip है, अगर मैंने 5th fret बोला आपको, तो आपको try करना है, कि आप बिलकुल उसके पहले बजाए, जो यह metal strip है, इसके पहले बजाए, यहाँ पर press करें, और काफी लोग ऐसे प्रेस करते हैं, अपना यह जो palm है, ऐसे रख दिया और ऐसे करते हैं, तो यह बिलकुल गलत है, आपको क्या करना है, आपको जो थम है, थम जो है सिर्फ, मैं दिखा तो आपको, थम जो है, आपका गिटार के पीछे ऐसे होना चाहिए, इस तरह से, ना कि ऐसे, खाली थम होना चाहिए, इस तरह से, खाली मेरा थम यहाँ पर इस तरह से है, और मैं अब क्या करूँगा, मैं करूँगा इस तरह से play, ठीक है इस तरह से मैं इसको प्रेस करूंगा और मैं यहाँ इससे एक यह नोट डाउन करके हिट कर दूंगा बस ठीक है और इसके बाद में मैं दूस'reा नोट हिट करूंगा जो 6th fret होना उसको मैं प्रेस करूंगा यह वाला नोट यह अब मैं इसको अगर बजा रहा हूँ तो मुझे इसको उठानी की जुरत नहीं है काफी लोग क्या करते हैं जब प्रेस कर जब प्ले करते हैं तो इसको बजाया फिर दूसरी बार इसको बजाया तो हटा देते हैं फिर इसको बजाया तो हटा देते हैं हमको इसको प्रेस करना है और make sure कि जब आप ये प्रेस कर रहे हैं तो बेशक इसको प्रेस मत करें पर हाथ मत हठाईए ठीक है और फिर next फिर next और इसी को आपको repeat करना है बार बार 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 और आपको दिखा दू आपको दिखा दू मेरा दूसरा हाथ कैसे play हो रहा है अगर मैंने हाँ बजाए 1, 2, 3, 4 तो डाउं, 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 ठीक है, और जो मेरा ये वाला हाथ है, मुझे उसको पले ऐसे करते रहना है, और जब ये मेरे से अच्छे से हो जाए, ठीक है, और काफे लोगा ऐसे बसता है आवाज कट जाती है, आवाज continue नहीं करती है, वो आवाज continue क्यों नहीं करती है, क्योंकि जब अपने प्रेस किया, अब मैं इसको प्रेस रखाया तो ये आवाज सस्टेन कर रही है, बड़ अकर मैं इसको छोड दूँगा, तो आवाज भी रुख जाएगी, तो ये ऐसा नही जाना चाहिए तो इसको हम बोलते हैं chromatic scale और यह बहुत important है आपके हाथ की alignment के लिए आपके हाथ की shape के लिए क्योंकि हमारी पांचों उंगलिया बराबर नहीं है तो होता क्या है कि यह जो उंगली है it will tend to go this way मतलब आपको इसको बीचो बीच नहीं बजाना है मैं ऐसे बजा रहा हूँ मैं थोड़ा कैमरा के पास लाता हूँ देखिए मैं इसको ऐसे बजा रहा हूँ और मैं इसको ऐसे बजा रहा हूँ इसको ऐसे बजा रहा हूँ और यह जो है इधर से बज रही है इधर से यह बीचो बीच से नहीं बज रही है, यह इधर से बज रही है, तो यह this is all natural, this will go this side, this will go 90 degree, this will be 90 degree and this will be 60 degree, ठीक है, तो यह हो गया हमारा chromatic scale, और इसी को आपको फिर दूसरे string में जाना है, उपर आले, second string पे, और second string पे ही यहां पर भी आपको strum करना है, ऐसे, down, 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 फिर third पे, down, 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 एब मेरा हाथ जो है, जो strumming hand है, यह भी साथ में उसकी साथ में जा रहा है, अब मैं यहां पर fourth string को press करूँगा, तो मैं यहां पर भी fourth string को ही hit करूँगा, ठीक है, तो यह ही हापको practice करने है, ठीक है? So friends, आपने देखा कि हम अपने alternate picking या alternate picking भी छोड़िये आप खाली अगर down भी hit कर रहे हैं, तो that is also fine तो आप कैसे अपना left hand, कैसे हमने इसको introduce किया और कैसे उसको position करना है और इसको आपको बहुत ही बहुत जादा slow करना है और इस scale को बोलते हैं chromatic scale, ठीक है? तो इसको आपको 5th fret से play करना है and you have to do it till the time you start feeling comfortable, ठीक है? और इसका reverse version भी होता है but right now I really wanted to want you to focus on this कि आप confused ना हो जाएं तो आप खाले इसको left hand, left hand से 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 करके practice करते रहे हैं और एक साथ आपको 6th string तो उपर नहीं जाना है आप पहले 1st string पर करिए, when you get comfortable in the 1st string then keep jumping on the string like 2nd पर, 3rd, 4th, 5th and then comes the 6th and then come back from 6th to the 1st string ठीक है friends? तो I hope कि यापको काफी helpful रहा होगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंदना है तो प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल ओगी बाबा थैंक्य। तो I